बीटे दुनों कॉंग्रेस अध्यक सोनिया गांदी ने सेथ कालिन सत्र को लेकर मोधी सरकार पर हल्ला बोला था उन्होंने कहा था कि मुद्दो से बचने के लिए और गुजराथ चुनाओ के मद्यनजर बिजेपी सियासत कर रही है सोनिया गांदी को अब इस मामले में बड़ी सफलता हाथ लगी है आपको बता दे कि पिजेपी ने अधिकारिक तोर पर जानकारी दी है आगामी 15 दिसंबर से संसत का सीथ कालिन सत्र शुरू होगा संसत ये कार्यमंत्री अनंत कुमार ने इस बात की जानकारी देते वे कहा कि ग्रहमंत्री राजनात सिंग के अध्यक्स्ता में संसत में हुई बैठक में ये फैसला लिया गया कि सीथ कालिन सत्र चौदा दिन का होगा उन्होंने बता है कि पहले भी कई बार संसत का सीथ कालिन सतर दिसंबर में भुलाए गया है और ये जनवरी तक चला है तो वहीं अरंध कुमार ने ये भी कहा कि संसत में तीन तला को लेकर विध्यक पारित हो सकता है गौर्टलवय के सोनिया गांधी के बाद कौंग्रेस के वरिष्ट नेता मलेकार जुन खडगे ने सीथ कालिन सतर में देरी पर तलक लहजे में परधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बारे में कहा था कि वो संसार के रचैता ब्रहमा है SPN 9 News के लिए गायत्री गुपता की रिपोर्ट